नमस्कार, स्वागत है आपका kundli tv के Monthly Rashifal में, जिसमें हम जानेंगे मार्च महीने में क्या रहेगा बारह राशियों का हाल। इन सब की जानकारी देने के लिए जुड़े हुए हैं हमारे साथ एस्ट्रोलॉजर नरेश कुमार जी। स्वागत है सर आपका।
नमस्कार।
बात करते हैं वृष राशि की। तो नरेश जी, वृष राशि का हाल कैसा रहेगा मार्च महीने में?
देखिए नेहा, सबसे पहले फाइनेंसेस की बात करेंगे।
जी।
फाइनेंसेस की यदि हम बात करते हैं तो गुरु यहाँ पर आय भाव के स्वामी हैं, वो केंद्र में बैठे हैं, लेकिन इस समय जो उनकी स्थिति है वो राहु के नक्षत्र में चल रहे हैं और सूर्य के साथ हैं। केंद्र में आना अच्छा है, राहु के नक्षत्र में रहना अच्छा नहीं, लेकिन राहु के नक्षत्र से दो मार्च को बाहर निकल जाएंगे। तो यहाँ पर यदि हम आय की बात करते हैं तो आय की बात जो है वो आय बढ़ेगी इस महीने के दौरान। जहाँ तक कर्म का बात है, जहाँ पर जहाँ तक आपकी डोमिनेंस की बात है कार्यस्थल पर या आपके बिजनेस में, तो इस भाव के स्वामी शनि हैं। शनि इस भाव के कारक भी होते हैं। ये गए हैं भाग्यस्थान में, भाग्यस्थान में अपनी राशि में है, तो ये स्थिति एक तरीके से अच्छी है।
जी।
इन सारे ग्रहों का एक साथ आ जाना नौवें और दसवें भाव में, ये बहुत अच्छी स्थिति है मार्च महीने के दौरान। हालांकि बुध आगे जाएंगे थोड़ा सा छः मार्च को, फिर अस्त होंगे, फिर उदय होंगे दोबारा, गुरु भी यहाँ पर उदय हो जाएंगे।
जी।
तो उस लिहाज से यदि हम देखते हैं तो स्थिति एक तरीके से अच्छी है। मंगल यहाँ पर बारहवें भाव के मालिक हैं, ये विदेश का भाव होता है, जिनका काम विदेश से जुड़ा हुआ है वो भी फायदे में रहेंगे, क्योंकि मंगल यहाँ पर आकर अच्छी स्थिति में हो जाते हैं।
जी।
इसके बारे में कहा जाता है नौवें घर जब मंगल आवे, नौ घरों का मंगल पावे। तो यहाँ पर मंगल की स्थिति अच्छी है, यहाँ पर दिग्बली होते हैं, यहाँ पर पूरी अच्छी पावर में होते हैं। सिर्फ एक ही स्थिति अच्छी नहीं है नेहा, कि इन दोनों भावों के मालिक शनि हैं, ये मंगल के साथ है, तो कन्फ्लिक्ट कार्यस्थल के ऊपर रह सकता है आपका।
जी।
वहाँ पर थोड़ा सा आपको तालमेल से काम करना पड़ेगा, चाहे आप बिजनेस करते हैं, चाहे आप कहीं जॉब करते हैं, चाहे आप फ्रीलांस काम करते हैं, चाहे आप सर्विस देते हैं किसी तरह की किसी पार्टी को, तो थोड़ा सा कन्फ्लिक्ट से बचिएगा। बाकी कोई दिक्कत यहाँ पर नज़र आती नज़र नहीं आ रही है जहाँ तक इनकम और आपके जॉब का संबंध है या आपके बिजनेस का संबंध है।
जी, यानी कार्यस्थल के हिसाब से या बिजनेस के हिसाब से देखें तो ये समय इनके लिए अच्छा ही रहने वाला है।
जी बिल्कुल, हाँ जी।
जी, तो तो चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं हेल्थ के बारे में। तो नरेश जी, वृष राशि के जो जातक हैं उनकी हेल्थ कैसी रहेगी?
नेहा देखिए, यहाँ पर छठा भाव जो होता है वो रोग ऋण शत्रु का भाव होता है।
जी।
अष्टम से हम सडन एक्सीडेंट या लंबी बीमारी देखते हैं, तो ये दोनों भावों के मालिक कहीं ना कहीं ठीक स्थिति में है। शुक्र यहाँ पर है भाग्यस्थान में, प्लेसमेंट के लिहाज से अच्छा है। गुरु केंद्र में है, आ, इसके राहु के नक्षत्र में है, यहाँ से निकल जाएंगे, ये स्थिति अच्छी है एक तरीके से। लेकिन एक स्थिति अच्छी नहीं है, शुक्र का शनि और मंगल में जाकर फंस जाना, ये एक तरीके से अच्छा योग नहीं है। ये मंगल और शनि जो एक राशि में बैठे हैं, ये द्वंद्व योग है एक तरीके से। तो यहाँ पर जब शुक्र आते हैं साथ में छठे भाव के मालिक होने के नाते, तो यहाँ पर थोड़ी सी हेल्थ को लेकर इशू क्रिएट हो सकता है। सिर्फ इतना करना है कि खान पान को लेकर थोड़ा सा सावधान रहिए, जो प्रॉब्लम होगी वो स्टमक से रिलेटेड ही होगी, क्योंकि बुध भी यहाँ पर है तो आपको आपके डाइजेशन सिस्टम को डिस्टर्ब कर सकता है मार्च के महीने में।
कर सकते हैं। जी।
वो भी चौदह मार्च तक, चौदह मार्च के बाद चीज़ें आपके लिए ठीक रहेंगी।
जी, तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं रिलेशनशिप की। तो वृष राशि के जो जातक हैं सर, जैसे राहु लगन में दिख रहा है और केतु सप्तम भाव में है, तो रिश्तों को लेकर कुछ गड़बड़ी यहाँ पर दिख रही है क्या?
हाँ देखिए नेहा, ये पक्की प्लेसमेंट हुई पड़ी है पिछले डेढ़ साल से, लेकिन यदि हम सप्तम देखेंगे तो सप्तम का मालिक भी देखेंगे कहाँ है, वो मंगल है यहाँ पर, वो शनि के साथ है, तो कन्फ्लिक्ट पैदा कर रहे हैं।
जी। जी।
जैसे हमने पहले बताया है कि जो मैरिड कपल हैं उनके बीच में तनाव आपस में ज़्यादा रह सकता है, खासतौर पर जैसे जैसे ये डिग्रीकली पास आते जाएंगे।
जी।
पंद्रह मार्च के इस बाद का समय ज़्यादा सेंसिटिव है इन इस राशि के जातकों के लिए, भले वो मेल हैं भले वो फीमेल हैं, थोड़ा सा तालमेल बनाकर रखना पड़ेगा। उधर यदि हम सिंगल्स की बात करते हैं तो वहाँ पर पंचम के मालिक बुध नवम स्थान में है, अपने से पंचम में, ये स्थिति एक तरीके से अच्छी है, लेकिन चौदह मार्च के बाद बुध आगे चले जाएंगे, अपने से छठे चले जाएंगे, वो स्थिति अच्छी नहीं है।
जी।
तो चौदह मार्च के बाद सिंगल्स जो हैं वो तालमेल के साथ काम लें। कपल जो है, मैरिड कपल हैं, उनको तो तालमेल के साथ काम लेना ही पड़ेगा। कारण यह है कि एक तो ये जो राशि है ये थोड़ी सी वृषभ राशि, हमने देखा है कि वो जो, जो उसकी फॉर्मेशन है एक तरीके से भैंसे वाली होती है, वो ये लोग आपस में वैसे ही हेड ऑन जो होता है लड़ाई के लिए तैयार रहते हैं, वो चीज़ थोड़ा सा ध्यान रखनी पड़ेगी इनको।
जी।
थोड़ा सा तालमेल के साथ काम लेंगे और पेशेंस के साथ चलेंगे तो रिश्तों में जो है वो आपके प्यार जो है वो बना रहेगा।
जी, तो अगर बात करें सर वृष राशि के जातकों के उपायों की, कि अपनी स्थितियों को लेकर अगर ये बाहर निकलना चाहें तो क्या उपाय ये कर सकते हैं?
नेहा, दशा कोई भी चल रही हो, अंतर्दशा कोई भी चल रही हो, महादशा कोई भी चल रही हो, शुक्र राशि के जातकों को अपना लगन जरूर मजबूत करना चाहिए। शुक्र की जो राशि है, कारण यह है कि ये, ये, ये राशि एक लगन मजबूत करने से वो छठा भाव भी मजबूत कर लेंगे। अपना छठा भाव रोग ऋण शत्रु का भाव होता है। सामान्य तौर पर क्या समस्या आती है, हम किसी को पैसे दे देते हैं वो पैसा वापस नहीं आता, या हम किसी से पैसा ले लेते हैं वो पैसा हम वापस नहीं दे पाते, वो कर्ज लंबा चल, चलता जाता है। ऐसा तब होता है जब आपका छठा भाव वीक हो जाता है, लगन वीक हो जाता है। तो यहाँ पर लगन और छठा भाव एक ही है, तो इसको सबसे पहले मजबूत किए जाने की ज़रूरत है। तो ये मजबूत करने के लिए आप गाय की सेवा करिए। गाय जो है वो शुक्र का कारक ग्रह है, शुक्र की कारक है। और जब हम शादी करते थे नेहा पुरातन समय में, तो जब लड़की घर पे लेके आते थे तो लड़के की तरफ से गाय दी, दान दी जाती थी बदले में।
जी।
तो गाय की सेवा करना सबसे अच्छा उपाय बताया गया है शुक्र का शास्त्रों में। तो गाय की सेवा कीजिए। यदि आप मैरिड हैं तो कोशिश करिए कि आपकी पार्टनर के साथ, यदि आप मेल हैं तो आपके पार्टनर के साथ आपका तालमेल ठीक रहे, क्योंकि पत्नी जो होती है वो शुक्र का कारक होती है घर में।
तो यदि वो खुश रहेगी तो आपका शुक्र ठीक रहेगा, आपका लगन मजबूत होगा, आपका छठा भाव मजबूत होगा और आपके ऊपर कर्ज नहीं आएगा, आपके ऊपर बीमारी नहीं आएगी। ये चीज़ें आप शुक्र के उपाय, ये दो बिल्कुल, एक तो घर पे ही है पत्नी पत्नी।
जी।
कई कई बार बंदा सरप्राइज गिफ्ट दे देता है, कहीं कुछ कहीं पे घुमाने ले जाता है, तो इतने में ही आपका शुक्र का जो है वो ट्रीट हो जाता है।
जी।
गाय की सेवा शुक्रवार के दिन के लिए शुक्र के नक्षत्र में करिए, ये बहुत अच्छा उपाय है।
जी, तो ये था वृष राशि का हाल। नेक्स्ट एपिसोड में हम बात करेंगे मिथुन राशि की। जुड़े रहें हमारे साथ। धन्यवाद।
नमस्कार।
इसी तरह की और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन दबाएं। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। साथ ही अपनी राय comment बॉक्स में ज़रूर बताएं।